भारतीय टीम एक सौ ग्यारह दिनों में दस टेस्ट मैच खेलने वाली है। तीन देशों से वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेलने के लिए टीम इंडिया की टक्कर होने वाली है, जिसमें टीम इंडिया बांग्लादेश साथ में दो टेस्ट मैच, न्यूजीलैंड साथ तीन टेस्ट मैच और ऑस्ट्रेलिया साथ पांच टेस्ट मैच खेलने वाली है। भारतीय क्रिकेट टीम अगले कुछ महीनों में ज्यादातर व्हाइट जर्सी में नजर आने वाली है। जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक टीम इंडिया एक या दो नहीं बल्कि पूरे दस टेस्ट मैच खेलने वाली है। एक सौ ग्यारह दिन के भीतर टीम इंडिया को पूरे दस टेस्ट मैच खेलने हैं, जिनमें से पांच test match team India Bharat की धरती पर और साथ ही पांच टेस्ट मैच टीम इंडिया विदेश धरती पर खेलने वाली है। भारतीय टीम किस टीम के खिलाफ कब कब टेस्ट मैच खेलने वाली है, इस बात की चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और साथ ही वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दो हज़ार पच्चीस में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल होने वाला है, जिसके लिए अब टीम इंडिया का पूरा फोकस फाइनल के ऊपर बना हुआ है। और इसके साथ ही टीम इंडिया आने वाले कुछ समय में रेड बॉल क्रिकेट पर ज्यादा फोकस कर रही है, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप दो हज़ार पच्चीस के फाइनल में पहुंचने के लिए अब आगे आने वाले प्रत्येक मुकाबला टीम इंडिया के लिए अहम होने वाला है। भारतीय टीम की मौजूदा स्थिति के बारे में बात करें तो वर्तमान समय में भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पॉइंट टेबल में टॉप पर बनी हुई है। अब अगर भारतीय क्रिकेट टीम के बारे में बात करें तो फिलहाल भारतीय टीम एक महीने के लिए अवकाश पे गई हुई है और इस अवकाश के बाद में भारतीय टीम का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए अग्निपथ शुरू होने वाला है, जिसकी शुरुआत बांग्लादेश के खिलाफ होने वाली है। भारतीय टीम को बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के खिलाफ घर में टेस्ट सीरीज खेलनी है और साथ ही ऑस्ट्रेलिया में जाकर भी पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। भारतीय टीम का व्हाइट बॉल कैंपेन उन्नीस सितंबर से शुरू होने वाला है। उन्नीस सितंबर को भारत और बांग्लादेश के बीच में दो टेस्ट मैचों की सीरीज शुरू होने वाली है। सीरीज का पहला मुकाबला उन्नीस सितंबर को चेन्नई में होने वाला है और इसके बाद सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच सत्ताईस सितंबर को कानपुर में खेला जाएगा। और यह दो टेस्ट मैच खेलने के बाद में टीम इंडिया की व्हाइट जर्सी को एक महीने का आराम मिलने वाला है और टीम इंडिया इसके बाद में अपनी अगली सीरीज अक्टूबर में न्यूजीलैंड से खेलने वाली है। न्यूजीलैंड टीम तीन टेस्ट मैचों की सीरीज के लिए भारतीय दौरे पर आने वाली है। तीन टेस्ट मैचों की सीरीज के बारे में बात करें तो इसमें पहला टेस्ट मैच सोलह अक्टूबर को बेंगलोर में और इसके बाद दूसरा टेस्ट मैच चौबीस अक्टूबर को पुणे में और साथ ही आखिरी और अंतिम मुकाबला एक नवंबर को मुंबई की वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इस तरह से टीम इंडिया भारतीय जमीन पर बांग्लादेश और न्यूजीलैंड से टेस्ट सीरीज खेलने वाली है, जिसमें बांग्लादेश की टीम से दो मुकाबले और साथ ही न्यूजीलैंड टीम से तीन मुकाबले खेलने वाली है। इसके बाद टीम इंडिया का विदेश दौरा शुरू होने वाला है, जिसमें टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया की टीम से पांच टेस्ट मैच की सीरीज खेलने के लिए ऑस्ट्रेलिया की जमीन पर जाने वाली है। और उस टेस्ट सीरीज की बात करें तो वह टेस्ट सीरीज बाईस नवंबर से शुरू होने वाली है, जिसका पहला मुकाबला बाईस नवंबर को पर्थ में खेला जाना है। साथ ही दूसरा मुकाबले की बात करें तो दूसरा मुकाबला छह सितंबर से एडिलेड में, तीसरा मैच चौदह दिसंबर से ब्रिस्बेन में और चौथा मैच छब्बीस दिसंबर से मेलबर्न में और आखिरी टेस्ट मैच तीन जनवरी से सिडनी में होने वाला है। और इस तरह से भारतीय टीम उन्नीस सितंबर से सात जनवरी तक एक सौ ग्यारह दिनों में दस टेस्ट मैच खेलने वाली है। भारतीय टीम फिलहाल वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट टेबल में टॉप पे बनी हुई है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के अब तक दो बार मुकाबले हो चुके हैं, यानी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का दो बार आयोजन हो चुका है और दोनों बार team India world test championship के फाइनल में गई हुई है। सबसे पहले टीम इंडिया दो हज़ार इक्कीस के वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंची, जहां टीम का फाइनल मुकाबला न्यूजीलैंड की टीम से हुआ। उस समय टीम इंडिया की कमान विराट कोहली के हाथ में थी और उस फाइनल मैच में भी भारतीय टीम भारतीय टीम को निराश होकर वापस लौटना पड़ा। इसके बाद दो साल बाद यानी कि दो हज़ार तेईस में एक बार फिर से वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का आयोजन हुआ और उस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भी भारतीय टीम फाइनल में पहुंची, जहां पर भारत का फाइनल मुकाबला ऑस्ट्रेलिया की टीम से हुआ। उस समय भारतीय टीम की कमान रोहित शर्मा के हाथों में थी, लेकिन टीम इंडिया के लिए बुरी बात यह रही कि रोहित शर्मा भी टीम इंडिया को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल नहीं जीता पाई और दो हज़ार तेईस का फाइनल मुकाबला पैट कमिंस की कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया टीम ने जीता। लेकिन अब आने वाले दो हज़ार पच्चीस में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच की बात करें तो यह टीम इंडिया अपना नाम कर सकती है, क्योंकि टीम इंडिया ने हाल ही में दो हज़ार चौबीस में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया है और साथ ही टीम इंडिया इस समय बहुत ही मजबूत स्थिति में दिख रही है। विराट कोहली और रोहित शर्मा जहां पर टी ट्वेंटी से संन्यास की घोषणा कर चुके हैं, तो अब इन दोनों खिलाड़ियों का फोकस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप और साथ ही चैंपियन ट्रॉफी पर होने वाला है। और जैसा कि सभी को पता है कि टीम इंडिया अब अपना अगला वनडे मुकाबला दो हज़ार पच्चीस में खेलने वाली है, यानी कि उससे पहले टीम इंडिया के लिए रोहित शर्मा और विराट कोहली सिर्फ टेस्ट मैचों में नजर आने वाले हैं। और साथ ही आने वाले कुछ समय में टीम इंडिया के नए कोच गौतम गंभीर के सामने बहुत सी चुनौतियां होने वाली हैं, जिसका वीडियो मैंने आपके लिए पहले ही बनाया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।